भारतिय टीम के उपकप्तान और ओन राउंडर हार्दिक अंडिया के तलाग की खबरें चल रही हैं। हार्दिक ने 2020 में सर्विया की मॉडल नतासा स्टैनकोविक से शादी की थी। हार्दिक पिछले काफी समय से चर्चा में चल रहे हैं। पहले IPL में मुंबई इंडियन्स की उन्हें कप्तानी मिली और इस पर जम कर बवाल हुआ। अब IPL से मुंबई इंडियन्स के बाहर होते ही हार्दिक निजी जीवन को लेकर चर्चा में है। रिपोर्ट्स की माने तो हार्दिक को तलाक के बाद नताशा को सत्तर प्रतिशत प्रॉपर्टी देनी होगी। नताशा ने अपने इंस्टग्राम से हार्दिक पंडिया का नाम हटा दिया है। यही से दोनों के बीच अन्बन की खबरों को हवा मिल गई। IPL 2024 के दोरान नताशा किसी मैच में हार्दिक को सपोर्ट करने स्टेडियम भी नहीं पहुंची। वैलन्टाइन डे के बाद से नताशा ने अपने सोशल मीडिया पर हार्दिक पंडिया की कोई फोटो शेयर नहीं की है। नताशा के जन्म दिन के मौके पर भी हार्दिक ने उन्हें बधाई नहीं दी थी। इन सब की वजह से ही शादी तूटने की बात हो रही है। तलाक की खबरों के बीच हार्दिक पंडिया का एक पुराना वीडियो वाइरल हो रहा है। इसमें वह गौरव कपूर से बात कर रहे हैं। हार्दिक इस वीडियो में बोल रहे हैं कि उन्होंने सब कुछ अपनी मा के नाम पर कर रखा है। हार्दिक वीडियो में बोल रहे हैं सब मम्मी के नाम पर है। कार से लेकर घर तक सब कुछ। मेरा भरोसा नहीं है, मैं मेरे नाम से नहीं लूँगा मुझे 50 प्रतिशत किसी और को नहीं देना है, आगे जाकर मुझे बड़ा चुभेगा दोस्तों, ये खबर कितनी सच है, ये तो वक्त ही बताएगा आपको क्या लगता है, ये कमेंट पे जरूर बताएं धन्यवाद